साथ ओक्टूबर से शुरूआ हमास एजराइल जंग में हर दिन नया मोड आता जा रहा है इस युद में मिडेलिस्ट का घातक आतं की संग्ठन माने जाने वाला हिजबुल्ला भी कदम रख चुका है हिजबुल्ला की जो ताकत है उसका जो खुंखार इतिहास रहा है उसे देखते हुए फिलहाल इजराइल की टेंशन जरूर बढ़ गई होगी तो आई ये जानते हैं कि हिजबुल्ला की सामरी ताकत आखिर है कितनी इस युद में उसकी एंट्री से कितना असर पढ़ने वाला है और आखिरकार हिजबुल्ला अस्दित्व में आया तो आया कैसे आधिकारी क्रूप से तो हिजबुल्ला के स्थापना 1985 में हुई थी लेकिन इसकी शुरुआत पहले सही हो गई थी दरसल लिबनान की सत्ता से बेदखल होने के भाय से 1975 में लिबनान में श्रिया और सुन्नी मुसल्मानों के बीच भीशड ग्रियुद्व शुरू हो गया इस बीच मौका देखकर फिलिस्तिनी लड़ा के तक्षणी लिबनान से इस्राइल पर हमले करने लगे जिसके बाद 1978 में जवावी कारवाई करते हुए इसराइल में लिबनान के कई हिस्सों बख़जा कर लिया हिजबुल्ला 1982 में पहली बार अस्दित्तों में आया इसमें लिबनान के सताय हुए शिया लड़ा के भरती हुए और इरान ने इन्हें इस्राइल के खिलाफ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया इसके बाद 1985 में अपना घोश्रा पत्र जारी करते हुए हिजबुल्ला खुल कर दुनिया के सामने आ गया शुरूबाती घोश्रा पत्र के मताबिक हिजबुल्ला का मकसद सशस्त्र संघर्श के जरिये इसराइल को खत्म करना था उस दौरान लिबनान से पश्चिमी ताकतों को निकालना उसका पहला मकसद था इसके साथ ही अमेरिकी आधिपत्य और क्रूर पूंजिवादी ताकतों के खलाफ लड़ने की बात को वो पूरी ताकत के साथ रखने लगा और उसी के मताबिक अपनी रणिती बना कर उस पर अमल करने लगा शुरुआती दोर में इसलामी गड़राजी से लगातार मिलने वाली आर्थिक मदद ने हिजबुल्ला को प्रमुखता और ताकत दिलाई लबनान के ग्रियुद में हिजबुल्ला ने एहम भूमिका निभाते हुए दक्षणी लबनान पर कबजा करने वाली इसराईली सेनाओं के खलाफ लड़ाई का नत्र तो किया और आखिरकार उन्हें 2000 में बाहर का रास्ता दिखाया वैसे लबनान में हिजबुल्ला की भूमिका इसराईल के खलाफ एक लड़ाके के तौर पर है लेकिन पश्चिमी दुनिया के अधिकांश देशों ने हिजबुल्ला को एक आतंकवादी संगठन गोशित किया हुआ है वर्तमान की बात करें तो इसराईली सेना की अनुसार हिजबुल्ला के पास 45,000 लड़ाके हैं जिसमें से 20,000 सक्री रहते हैं और 25,000 रिजर्व में हिजबुल्ला के शस्त्रागार में 1,20,000 से 1,30,000 मिसाईले हैं इन में कुछ लंबी दूरी की मिसाईले भी शामिल हैं जो पूरे इसराईल तक मार करने में सक्षम हैं हिजबुल्ला के पास एंटी टैंक मिसाईले, दरजनो ड्रोन, एंटी शिप मिसाईल, एंटी एरक्राफ्ट मिसाईल और एर डिफेंस सिस्टम भी मौजूद है इस युद में हमास भी इसराईल पर एक के बाद एक पांच हजार रॉकेट्स दाग कर अपी ताकत का एहसास करा चुका है वो भी इस तरह से कि इसराईल का आरेंड डोम नाम का एर डिफेंस सिस्टम इन हमलों को रोक नहीं पाया ऐसे में हिजबुला की ताकत का जुड़ना इसराईल को और कमजोर करेगा इसराईली डिफेंस फोर्सेज का कहना है कि हर साल हिजबुला को करीब 70 करोन डॉलर से जादे का फंड मिलता है इसका एक बड़ा हिस्सा इरान से आता है इसराईल को भी अमेरिका के साथ पश्चमी देशों का समर्थन हासिल है बावजूद इसके हिजबुला के पास किसी देश की सेना के बराबर की ख्षमता है हिजबुला के पास ऐसे रॉकेट्स हैं जो इसराइल के किसी भी हिस्से को टागेट कर सकते हैं ऐसे में अगर हमास और हिजबुला दोनों एक जुट होकर अपनी पूरी ताकत के साथ इसराइल पर हमला करते हैं तो इसराइल के लिए इन पर पार पाना आसान नहीं होगा तो इसराइल आसाना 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 नहीं हो च बाउसा नहीं हो थजआिए जवा च sm 우리 दितीतक लगा-प道शी उड़िया आसा आसाना आसाना आसा Moscow